हाँ जी, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है आपके इस चैनल पे और मैं हूँ आपकी दोस्त neelima। तो ये मेरे पास वुड का टुकड़ा रखा हुआ था, काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, काफ़ी ख़राब सा था ये और चौड़ाई ना इसकी काफ़ी कम थी, इसलिए मैं इसका कुछ यूज़ कर नहीं रही थी। लेकिन फाइनली आज इसकी भी किस्मत जाग गई और मैं इसका यूज़ करने वाली हूँ। तो आप देख रहे हैं ना पूरा कैसे ना इसके ऐसे उखड़ रही है लकड़ी। तो मैंने नाइफ़ लिया और उससे अच्छे से मैंने इसको रब कर दिया एंड फिर ये सैंड पेपर लिया, सैंड पेपर से बहुत अच्छे से रब कर दिया तो इसका सरफेस एकदम फाइन हो गया, एकदम स्मूथ हो गया है। तो आप देख सकते हो लकड़ी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, इसका बैक साइड भी बहुत ज़्यादा ख़राब था, कटा वटा था, तो और किसी यूज़ तो आ ही नहीं रही थी। तो फ़िलहाल मेरे दिमाग में आइडिया आया है, बस उसी को मैं इम्प्लीमेंट करने जा रही हूँ। इसको अच्छे से मैंने इसका सरफेस को क्लीन कर लिया है। तो सरफेस क्लीन करके ही काम करेंगे ना तो अच्छा सा एक बेस बन जाएगा। तो देख रहे हैं पीछे से ये जो प्लैंक है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। तो अभी मैं पेंसिल से मार्किंग कर रही हूँ। अच्छे से मैं दोनों तरफ, चारों तरफ थोड़ा थोड़ा छोड़ करके मार्किंग कर लूँगी और उसके बाद मैं इसमें एक कोटेशन, कोटेशन नहीं, मैं इसमें ओम नमः शिवाय लिखने जा रही हूँ। तो आपको जो भी मन हो आप लिख सकते हो, कुछ भी आप इसमें ना किचन के लिए भी कुछ लिख सकते हो, किचन लिख सकते हो, लव किचन लिख सकते हो, love your mom, love your kitchen, मतलब कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो फ़िलहाल तो मैंने ओम नमः शिवाय लिखा है और उसके बाद क्ले से ही, ये जो मोल्डेड क्ले आती है, मैंने उसी क्ले से इसको लिखना शुरू कर दिया है। तो रफली काम कर रही हूँ मैं, कोई मेजरमेंट लेके नहीं करती हूँ। तो ये देखिए, आपके पास रोप हो ना तो रोप से भी आप ये वाला जो प्रोसेस है वो कर सकते हो। तो मेरे पास मैंने क्ले रखी हुई थी, क्ले से ही कर रही हूँ। रोप से भी लिखोगे ना तो बहुत अच्छा सा इफ़ेक्ट आएगा। तो बस फेविकोल लगा लगा के मैं इसमें ये पूरा लिख दूँगी और साइड साइड में भी मैं पूरी क्ले से ही काम करने वाली हूँ। तो ये प्लैंक इतना अच्छा, मतलब जिस चीज़ को आप एकदम कबाड़ समझो ना, वो चीज़ इतनी अच्छी बन जाती है कि आप कह नहीं सकते हो कि अरे ये तो बहुत ही बेकार सी चीज़ थी। तो बस हम जो आर्ट या क्राफ्ट करने वाले लोग हैं, थोड़े से कलाकार लोग हैं, वो चीज़ों को बहुत ही अच्छा बना देते हैं। अगर कबाड़ की चीज़ों में, कबाड़ में रखा हो उसको भी हम लोग एक नया ही रूप दे देते हैं। तो बस वही काम मैंने भी किया है, इस लकड़ी के टुकड़े को बहुत ही सुंदर रूप दिया है। एंड इस तरीके से मैं क्ले से ही पूरा ये इसको लिख दूँगी और उसके बाद आप मन चाहा कोटेशन लिख सकते हो जैसा मैंने बोला।
मनचाहा कोटेशन लिख सकते हो और इसमें मनचाहा कोई भी आप कुछ भी कर सकते हो। ये बस मैं आपको एक आइडिया दे रही हूँ। अब स्केच पेन का जो बैक साइड का जो कैप होता है ना, उसके कैप से ही मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा डिज़ाइन बना रही हूँ। बहुत अच्छी डिज़ाइन बन के आ रही है, ये देख रही है ना, बहुत अच्छी डिज़ाइन बन के आ रही है। तो अगर आपके पास भी ऐसे प्लैंक हों और बहुत पतले हों, किसी काम के ना हों, तो आप इस तरीके का आइडिया ले सकते हो, कुछ भी बना सकते हो अपने लिविंग रूम के लिए, ड्राइंग रूम के लिए, बेडरूम के लिए, या भी आप अपनी पूजा रूम के लिए कुछ भी बना सकते हो। क्योंकि इतने इतने पतले प्लैंक का और कोई तो मुझे यूज़ समझ में नहीं आता है, क्योंकि आप और कुछ इसमें नहीं रख सकते हो। लेकिन कोटेशन अगर आप इस इसमें लिख करके लगाओगे ना और दो तीन इस तरीके के प्लैंक को आप लिख करके लगाओ तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फ़िलहाल ये सब सूख गया था और उसके बाद मैंने वाइट एक्रेलिक कलर करके इसको रात भर के लिए छोड़ दिया था। तो मेरा सरफेस तो बहुत अच्छा सा इसका बन गया था प्लैंक का ना, तो बिल्कुल स्मूथ सा। अब मैं पूरे में रेड कलर करूँगी, मन चाहा कलर कर लीजिए, मन चाहा आपको जो भी करना है वो करिए। एंड मैंने रेड कलर और गोल्डन कलर इसमें यूज़ किया है, पूरे में रेड कलर करके और गोल्डन कलर से मैं इसमें लिखूँगी। एंड ये ब्राउन कलर लिया है जो कि मैंने ना डमरू बनाया है साइड में, वो भी अभी आप देखोगे। और इस इस साइड में जो जगह छुटी हुई है ना, यहाँ भी मैं कुछ करूँगी। एंड गोल्डन कलर से ही मैंने इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया है, तो वो और अच्छा लगने लगा है। और डमरू ये आ, मैंने डमरू को ब्राउन कलर किया हुआ है। सारे कलर मैं एक्रेलिक यूज़ कर रही हूँ। एंड और यहाँ पे मैंने गोल्डन कलर का यूज़ किया है, येलो कलर का यूज़ किया है। येलो कलर से मैं डमरू की जो डोरियाँ होती हैं उसको मैंने बना दिया है और गोल्डन कलर से भी बना रही हूँ, येलो से भी बना रही हूँ। तो आप जो भी आपको अच्छा लगे आप उससे इसको हाईलाइट कर सकते हो। तो इस तरीके से हमारा प्यारा सा कोटेशन, और भाई शिवरात्रि भी आ रही है तो उसके लिए भी बिल्कुल परफेक्ट जा रहा था, तो मैंने इसको बनाया हुआ है। बहुत ही सुंदर लगता है और लग रहा है बनाने के बाद में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो येलो कलर भी मैंने इसमें कर दिया है। एंड लास्ट में मैं ये जो मेटालिक कलर होता है ना, उससे मैं हल्की हल्की शेडिंग करूँगी और बॉर्डर में भी हल्के हल्के से शेडिंग कर दूँगी। तो देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। साइड साइड में भी इसके जो कॉर्नर्स है ना, उसमें भी मैं मेटालिक कलर करूँगी। अच्छा, मेरे पास जो क्ले बच जाती हैं उसको मैं फेंकती नहीं हूँ, फ्लावर बना बना के रख लेती हूँ, जो कि यहाँ पे यूज़ आ गया है। क्ले से ही ये फ्लावर बने बना हुआ है। तो और मैं इस इसमें भी गोल्डन कलर से कलर कर दूँगी। तो आगे का प्रोसेस आप देख सकते हो। तो अगर आपको ये मेरा आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है।
पूरा ही है।
सूखने के बाद मैंने इसमें वार्निश करी थी, स्प्रे वार्निश करी थी और पीछे बैक साइड में मैं एमसील की हेल्प से मैंने छोटे छोटे से वायर लगा रखे हैं ताकि कहीं हैंग करने में भी बहुत आसानी हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं इसका लुक।
और सो नेक्स्ट DIY के लिए ये मेरे पास इस तरीके के मिठाई का बॉक्स रखा हुआ था और मैं इसका एक प्लांटर बनाने जा रही हूँ। सो, बॉक्स को मैंने जो इसका जो ढक्कन है लिड है उसको मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद में आप चाहो तो इसमें मास्किंग टेप भी लगा सकते हो। जो इसके एजेस होते हैं ना मैंने मास्किंग टेप नहीं लगाया है। मैंने कट कर दिया है सिंपल इस पूरे बॉक्स को मैं कलर कर दूँगी और फेविकॉल से या आप ग्लू गन से इसको स्टिक कर दीजिएगा। तो इस तरीके के अगर आपके पास दो तीन बॉक्सेस हो ना तो दो तीन या चार हों तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन मतलब कॉम्बो बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। चार को एक जगह लगाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। फ़िलहाल के लिए मेरे पास एक ही रखा हुआ था तो एक को ही मैं कलर कर रही हूँ, एक्रेलिक कलर कर लिया है। एंड आप चाहो तो इसमें टिश्यू पेपर फेविकोल लगा करके और स्टडी बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर का यूज़ किया है, सेम ब्राउन कलर का यूज़ किया है और इसको मैं वाइट कलर के डॉट लगा करके रख दूँगी। सिंपल सा है, बहुत इजी है, लेकिन बहुत क्विक बनता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जैसे मैंने बताया ना, आपके पास दो तीन चार सेट हो तो बहुत ही अच्छा लगेगा, आप एक जगह लगाओगे ना बहुत अच्छा लगेगा। एंड यहाँ पे मैंने स्क्रू ड्राइवर थोड़ा सा गर्म करके इसमें होल लगा दिया है एंड that's it. सो तैयार है इसका फाइनल लुक। हेलो, तो आप लोग ने देखा मेरे DIY and uh, मैं ना एक DIY और बना रही थी लाइक लिप्पन आर्ट का, तो um, मैं वीडियो शूट कर रही थी बट अनफॉर्चुनेटली वो वीडियो पूरी की पूरी डिलीट हो गई है। तो बस uh, मैं आपको ऐसे ही दिखा देती हूँ कि मैंने बनाया हुआ है, क्या बनाया हुआ है वो आप देख लीजिए। तो सबसे पहला मैंने ये बनाया है, uh, ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको मैंने बनाया था, है ना। एक ये बनाया है ब्लू के शेड में, एक्चुअली तीन का मैंने कॉम्बो बनाया हुआ है। एंड सेकंड मैंने बनाया है ये ग्रीन, ये आ, ग्रीन का पूरा शेड लिया हुआ है मैंने यहाँ पे, ठीक है, ग्रीन का शेड है। एंड लास्ट वन is ये वाला, ये देखिए इसमें पूरा रेड का शेड लिया हुआ है, लाइट डार्क करके। तो ये तीन का मैंने सेट बनाया है, अभी मैं आपको बैक कैमरे से भी दिखा दूंगी। तो तीन का सेट है, इसमें ब्लू का शेड है, किसी में रेड का है एंड एक में ग्रीन का शेड है। तो मैंने इन सब की अच्छे से वीडियो शूट करी थी बट I don't know कि कैसे क्या हुआ, वो वीडियो की पूरी की पूरी डिलीट हो गई है तो बस मैंने सोचा ऐसे दिखा देती हूँ। कभी फिर मैं बनाऊँगी तो पूरा वीडियो मैं ज़रूर शूट करूँगी और बस, और वो आप देख रहे हो डी I Y पीछे नमः शिवाय वाला है, वो मैंने अपने मंदिर के ऊपर रख रखा है। ये देखिए तो उसको मैं डोर पे हैंग करूँगी। तो अभी फ़िलहाल अभी उसके लिए मैंने कोई नेल वगैरह नहीं लगाई है तो कहीं हैंग कर दूँगी उसको। तो that's it, ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। इंस्टाग्राम पे जाकर के भी मुझे फॉलो करिएगा एंड प्लीज़ सपोर्ट करिए और प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर करिएगा। तो मिलती है अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.